Hi friends, welcome back to Study Classes. तो प्यारे दोस्तों, आज आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं जी UGC NET सितंबर 2024 री एग्जाम में पूछे गए सवाल हमारे Banking & Financial Institutions के यूनिट से। तो Commerce में जितने भी सवाल आए थे इस यूनिट से उनको आपके साथ डिस्कस करेंगे। आइए फटाफट से अपने डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। उन प्यारे दोस्तों, अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं UGC NET Commerce या फिर Management के लिए तो Everstudy Classes के पास आपके लिए डिटेल्ड कॉम्प्रिहेंसिव कोर्सेज अवेलेबल हैं Paper 1 और Paper 2 के लिए। अगर आपको केवल प्रैक्टिस करनी है तो आप टेस्ट सीरीज भी चेकआउट कर सकते हो और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का कोर्स भी अलग से चेकआउट कर सकते हो। इन सभी कोर्सेज की डिटेल्स आपको हमारी ऐप या फिर वेबसाइट पे मिल जाएगी। चलिए, तो अभी यहाँ पे हमारे पास सवाल है, which of the following are the primary functions of commercial banks? तो हमारे जो कमर्शियल बैंक्स रहते हैं उनके प्राइमरी फंक्शंस कौन से हैं यहाँ पर, ये आपको पता होना चाहिए। देखो जी, कमर्शियल बैंक्स के जो फंक्शंस हैं आप उसे दो में डिवाइड कर सकते हो। जो भी हमारे फंक्शंस रहते हैं उसे दो में क्लासिफाई कर सकते हैं। एक हमारे पास रहते हैं जी प्राइमरी फंक्शन और दूसरे हमारे पास रहते हैं सेकेंडरी फंक्शन। प्राइमरी के अंदर दो चीजें आती हैं। देखो, प्राइमरी काम बैंक का क्या है, लोगों से डिपॉजिट लेना और आगे एडवांस देना, लोन देना। सेकेंडरी फंक्शन में आते हैं आपकी एजेंसी सर्विसेज और आपके जो यूटिलिटी फंक्शंस हैं, लॉकर वॉकर की फैसिलिटी आपको मिल जाती है, वो यहाँ पे आपके आ जाते हैं। तो अभी अगर हम अपना जो आंसर है वो यहाँ पे लगाना चाहें तो हमारे पास प्यारे दोस्तों यहाँ पे, अ, जो प्राइमरी फंक्शंस है उसके अंदर एक्सेप्टिंग डिपॉजिट्स आएगा। इसके अलावा यहाँ पे हमारे पास ट्रेड बिल्स की डिस्काउंटिंग, ये कहीं ना कहीं लोन देना, एडवांस देने के बराबर ही है। फाइनेंसिंग फॉरेन ट्रेड, ये बेसिकली लोन हो गया। तो ए, सी और डी आएँगे प्राइमरी फंक्शंस के अंदर। जो एजेंसी और जनरल यूटिलिटी है, these are the secondary functions, और इसीलिए करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर 4 का यहाँ पे बनेगा। चलिए, तो अभी यहाँ पे सवाल है हमारे पास, which of the following is the value added service of Exim bank? Export import bank की बात हो रही है, उसकी वैल्यू एडेड सर्विस कौन सी है? Line of credit, pre shipment credit, buyer credit, export marketing services. अब देखो ऑप्शंस को पढ़ो, सवाल को पढ़ो, थोड़ा सा भूमिका बनाने की कोशिश करो कि देखो एग्जिम बैंक जो होगा, एक तो उसका है कोर काम। कोर काम क्या है? एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लिए फाइनेंस देना। इसके अलावा साथ में वो कुछ वैल्यू एडेड सर्विसेज भी आपको देता है जिसमें आपके बिजनेस में, आपकी ट्रांजैक्शंस में वैल्यू ऐड हो जाती है। तो line of credit, pre shipment credit और बायर क्रेडिट, ये तो उसका कोर फाइनेंसिंग से जुड़ा हुआ काम है। एक्सपोर्ट मार्केटिंग सर्विसेज के आपको मार्केटिंग में भी ये असिस्टेंस प्रोवाइड कर देगा, ये एक वैल्यू एडिशन वाला काम आपको करके दे रहा है जो कि इसके कोर काम से हटके है, अलग है, और इसीलिए करेक्ट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर 4 का बन जाएगा।
चलिए अगला सवाल हमारे पास बिल्कुल सीधा सीधा सवाल है। In which of the following ratios share capital of RRBs regional rural banks is prescribed for the central government, state government and the sponsoring bank? देखो जो हमारे रीजनल रूरल बैंक्स होते हैं यहाँ पे इनके तीन हिस्सेदार होते हैं, एक सेंट्रल गवर्नमेंट, एक स्टेट गवर्नमेंट, एक आपका स्पॉन्सरिंग बैंक। सेंट्रल गवर्नमेंट के पास सबसे ज्यादा हिस्सेदारी पचास फीसदी रहती है, स्टेट गवर्नमेंट के पास पंद्रह फीसदी रहती है और स्पॉन्सरिंग बैंक के पास यहाँ पे थर्टी फाइव पैंतीस फीसदी रहती है। और इसीलिए करेक्ट आंसर जो हमारे पास बनेगा ऑप्शन फोर का बनेगा। बहुत ही डायरेक्ट, बहुत ही इजी सवाल है, कोई दिक्कत किसी को नहीं आनी चाहिए। चलिए अगला सवाल है, which of the following are the instruments of qualitative credit control methods in India's monetary policy? देखो जी हमारे पास यहाँ पे दो तरीके के क्रेडिट कंट्रोल मेथड्स रहते हैं, एक हमारे पास होते हैं क्वांटिटेटिव और दूसरे हमारे पास रहते हैं क्वालिटेटिव। तो क्वांटिटेटिव के अंदर बेसिकली सभी आपके जो रेट्स वगैरह हैं, लोन के रेट जो आरबीआई बैंक्स को देगा वो वाले जो रेट्स होते हैं कि कितना बैंक्स को रिजर्व रखना है, ये सब चीजें हो गई। These are all the quantitative methods. इसके अलावा हमारा जो आरबीआई है वो बैंक्स को कुछ डायरेक्शंस इशू कर देता है, यहाँ पे कुछ यहाँ पे उसको बातें बोल देता है कि ये चीजों का ध्यान रखना जब भी तुम लोन दोगे, और इस चीज से भी कहीं ना कहीं क्रेडिट कंट्रोल कर लिया जाता है। तो यहाँ पे कैश रिजर्व रेशियो जो है it is a quantitative one, ये क्वालिटेटिव नहीं है। कंज्यूमर क्रेडिट रेगुलेशन, तो बिल्कुल जी ये क्वालिटेटिव में आएगा कि आरबीआई बैंक्स को डायरेक्शन देगा कि कंज्यूमर को जो क्रेडिट देना है उसके लिए ये रेगुलेशंस फॉलो करनी है। इसके बाद altering margin requirement, margin requirement को लेकर आरबीआई बैंक्स को कह सकता है कि आप मार्जिन ज्यादा रखिए, जो भी आप लोन दे उसमें आप सिक्योरिटी वगैरह जो गिरवी रखवा रहे हैं उसमें मार्जिन वगैरह लेके चलिए, ऐसी कोई हिदायतें दे सकता है। तो this is again a qualitative requirement. Statutory liquidity ratio, ये तो सीधा सीधा आपका आप मार्क कर सकते हैं कि this is a quantitative tool. इसके बाद डिफरेंशियल रेट ऑफ इंटरेस्ट, तो जैसे आरबीआई बैंक्स को कह सकता है कि अलग-अलग सेक्टर से आप थोड़ा सा अलग-अलग रेट चार्ज कीजिए, जहां पे आपको रिस्क ज्यादा लग रहा है वहां पे रेट ज्यादा कर दीजिए, ऐसे डिफरेंशियल रेट्स को आप फॉलो कीजिए। तो बी, सी और ई यानी कि ऑप्शन नंबर टू। चलिए तो अभी यहाँ पे सवाल है मैचिंग का, आपको दो लिस्ट यहाँ पे दे रखी है जी, आइए करते हैं इनकी मैचिंग। सबसे पहले आपको दे रखा है नेशनल हाउसिंग बैंक, तो जो आपका नेशनल हाउसिंग बैंक है ये बना था आपका 1988 में, तो आप इसे मैच कर सकते हैं फोर से। Industrial development bank of India IDBI 1964 में बना था, आप इसे वन से मैच कर सकते हैं। इसके बाद है small industrial development bank of India यानी कि सिडबी 1990 में बना, थ्री से मैच कर सकते हैं। और लास्ट में IFCI industrial finance corporation of India जो कि 1948 में बना था, तो सेकंड से मैच हो जाएगा। और इससे हमारी जो करेक्ट सीक्वेंस है प्यारे दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर की बन जाएगी।
चलिए, तो अभी यहाँ पे सवाल है, RBI permitted the issue of commercial papers within the framework of its guidelines, which of the following committee recommended these guidelines? तो देखो जी, कमर्शियल पेपर्स किसे जुड़ी हुई कौन सी गाइडलाइंस है, कौन सी कमेटी की गाइडलाइंस है, ये आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर। Verma committee, Padmanabhan committee, Kalia committee और वागुल कमेटी। तो देखो commercial papers is basically a money market instrument, और मनी मार्केट को लेकर जो सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी है आपकी, जो यहाँ मेंशन भी है, वो है वागुल कमेटी। 1987 में इसे यहाँ पे बनाया गया था। मनी मार्केट को लेकर काफी बातें इस कमेटी ने बोली। इसके अलावा वर्मा कमेटी जो है वो रीस्ट्रक्चरिंग ऑफ द बैंक से जुड़ी हुई है, और पद्मनाभन कमेटी की यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये बनाई गई थी आपकी बैंक्स की सुपरविजन को लेकर। कालिया कमेटी की यहाँ पे बात करें तो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स और एनजीओ को लेकर आरबीआई ने एक वर्किंग ग्रुप बनाया था, दैट वाज कालिया कमेटी। और इसीलिए करेक्ट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर 4 का ही बनेगा।
यहाँ पे हमारे पास सवाल है, Narasimham committee 1991 recommended the reforms with respect to the banking sector. These reforms are also known as first generation reforms, second generation reforms, financial sector reforms या फिर थर्ड जनरेशन रिफॉर्म्स। ये जो नरसिम्हम कमेटी हमारे पास आई थी, दो बार आई थी 1990s में, एक 91 में आई थी और एक बाद में 98 में भी आई थी। जो 91 वाली कमेटी है इसे बोला जाता है first generation financial sector reforms. तो अभी यहाँ पे एक तो ऑप्शन नंबर 1 है और एक ऑप्शन नंबर 3 है, बट जो आंसर यहाँ पे हमें ऑफिशियल की में दे रखा है वो फर्स्ट जनरेशन रिफॉर्म्स का दे रखा है कि फर्स्ट जनरेशन फाइनेंशियल रिफॉर्म्स जो थे वो कहीं ना कहीं इस कमेटी से स्टार्ट हुए थे और इसीलिए यही आपका अप्रोप्रिएट आंसर यहाँ पे बनेगा।
चलिए, तो अभी यहाँ पे सवाल है, arrange the following financial institutions in the increasing order of their date of establishment. तो सबसे पहले कौन सा एस्टेब्लिश हुआ, उसके बाद कौन सा हुआ, इस ऑर्डर में आपको अरेंज करना है। बहुत ही सीधा साधा सवाल है। इसके अंदर सभी के अगर आपको डेट्स पता है तो आप आसानी से कर लोगे। जैसे नाबार्ड है सबसे पहले, ये तो 1982 है, ये आपको पता ही होगा। एक्सिम बैंक भी 1982 है, अरे बाप रे बाप, दो 1982 के आ गए, तो ऑप्शन थोड़े से क्लोज हो सकते हैं। और एक बात तो पक्की है, बी और ए तो साथ में ही आएँगे, जहाँ भी बी और ए आएगा वो दोनों साथ में ही आएँगे, और ये चालाकी से सभी ऑप्शंस में डाले भी हुए हैं। इसके बाद है यूटीआई, यूटीआई आपका 1964 में बना था। सिडबी आप जानते हैं 1990 में बना था सिडबी तो, और फिर है ईसीजीसी जो सबसे पहले 1957 में। तो ई को सबसे पहले लगा दो, ई को सबसे पहले लगा दो और उसी से आंसर ऑप्शन 4 का बनता है। ई आएगा पहले, फिर आपका सी आएगा यूटीआई, और फिर आपके 1982 नाबार्ड और एक्सिम बैंक आ गए, और फिर प्यारे दोस्तों यहाँ पे लास्ट में आपका आएगा सिडबी 1990, सबसे लास्ट में ये आपका बना। तो correct answer is going to be option number 4।
चलिए तो प्यारे दोस्तों, अभी यहाँ पे हमारे पास सवाल है, which of the following subsidiaries are fully owned by the Reserve Bank of India यानी कि RBI? National Housing Bank, National Bank for Agriculture and Rural Development, the Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation of India, Bharatiya Reserve Bank Note Mudran Private Limited और Securities Trading Corporation of India. तो अगर मैं बात करूं आज के समय की, तो देखो एक समय था जहां पे आरबीआई की सब्सिडरीज हुआ करती थी नेशनल हाउसिंग बैंक और नाबार्ड भी, बट आज की डेट में ऐसा नहीं है, ये आरबीआई की सब्सिडरीज अब नहीं है। आज की डेट में अगर हम फुली ओन्ड सब्सिडरीज की बात करें तो इस लिस्ट में से दो यहाँ पे एंटिटीज आती हैं, एक आती है DICGC, Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation of India, और भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड। तो ये जो हमारा सितंबर वाला 2024 का examination है, उस कॉन्टेक्स्ट में हमारे पास ये दोनों फुली ओन्ड सब्सिडरीज होनी चाहिए। बट इसका जो आंसर है, आंसर की में कुछ और गलत दिया गया है जो कि सही नहीं है, और मैं इसका जो आंसर है यहाँ पे आपको कोई भी नहीं दे रहा हूं। मेरे अकॉर्डिंग ये सवाल जो है एम्बिगुअस है, इसमें गड़बड़ है।
चलिए तो अभी यहाँ पे सवाल है, arrange the following banks in an increasing order of their formation. तो यहाँ पे आपको जो बैंक सबसे पहले बना वो सबसे पहले रखना है और जो बाद में बने उनको बाद में रखना है। तो आपको दिए हुए State Bank of India, State Bank of India तो हमारा बना था 1955 में जाकर। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, ये आपके जो तीन प्रेसिडेंसी बैंक्स थे उनको अमलगमेट करके 1921 में बना दिया था। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया 1935 में बना था। रीजनल रूरल बैंक्स ये आपके 1975 में बने थे और स्मॉल फाइनेंस बैंक्स तो अभी बिल्कुल रिसेंटली आए हैं, 2014-15 के अराउंड ही आए हैं। और अगर आप यहाँ पे इसका ऑर्डर बनाएंगे, सबसे पहले आ जाएगा आपका बी, फिर आपका आ जाएगा सी, फिर ए, फिर डी, फिर ई, यानी कि ऑप्शन नंबर 3 जो है वो आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे बन जाएगा। चलिए तो अगला सवाल है, which of the following are the participants in T bills यानी कि ट्रेजरी बिल्स मार्केट। तो ट्रेजरी बिल्स हमारे पास एक short term money market instrument होते हैं और देखो मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट ऑलमोस्ट जितने भी है ना उसमें इंडिविजुअल्स वगैरह आपके और मेरे जैसे लोग तो पार्टिसिपेट नहीं करते, बड़े-बड़े लोग जो हैं, बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स ही पार्टिसिपेट करते हैं। Reserve Bank of India, commercial bank, foreign bank, provident fund, corporate से सभी बड़े-बड़े लोग हैं और ये सारे बड़े-बड़े लोग ही इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। और करेक्ट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर 4 A B C D and E का ही बन जाएगा। चलिए तो यहाँ पे हमारे पास सवाल है, arrange the following steps in the process of IPO issue in correct order. तो आईपीओ इशू में कौन से स्टेप्स आप फॉलो करेंगे उनको करेक्ट ऑर्डर में आप यहाँ पे अरेंज करके बताइए। तो देखो जी क्या-क्या चीजें करोगे, अलॉटमेंट ऑफ शेयर्स तो बाद में ही आएगा, प्राइसिंग ऑफ आईपीओ भी आपका यहाँ पे बाद में ही होगा, ये जो प्राइसिंग और अलॉटमेंट है ये तो सबसे लास्ट में आएंगे।
सबसे पहले आप क्या करोगे, अंडरराइटर को हायर करोगे। ये क्या करेगा, आईपीओ का सारा काम ये संभालेगा, अंडरराइटर संभालेगा। आईपीओ को सबसे पहले रजिस्टर कराएगा सेबी के पास, सेबी इसे वेरीफाई, वेरीफाई करेगा, फिर आपका आईपीओ निकलेगा, आप अपना प्राइस जो है उसे डिटरमाइन करोगे और शेयर्स को अलॉट कर दोगे। तो बी सी ए डी ई यानी कि ऑप्शन नंबर 4 करेक्ट आंसर यहाँ पे होना चाहिए। चलिए, तो यहाँ पे सवाल है, which of the following are the schemes promoted by NABARD, National Bank for Agriculture and Rural Development. तो ये काफी सारी स्कीम्स फंड्स वगैरह जो है उनको मैनेज करता है, चलाता है। तो कौन से स्कीम्स फंड्स जो है नाबार्ड के दायरे में आते हैं, ये आपसे इस सवाल में पूछा जा रहा है जी। तो यहाँ पे अगर आप ऑप्शंस पे नजर डालेंगे तो आपको इनमें से चार चूज करना है, एक को एलिमिनेट करना है। तो चार सही ढूँढने की बजाय एक गलत ढूंढ लो तो आपके लिए काम आसान हो जाएगा। Kisan credit card, capital investment subsidy scheme, special economic zone scheme पकड़ लिया, गलत वाला तो हमने पकड़ लिया। देखो special economic zone is S E Z, S E Z जो है आपके मिनिस्ट्री ऑफ Commerce वगैरह के दायरे में आते हैं, ये तो आपके फॉरेन ट्रेड से जुड़े होते हैं, तो ये नाबार्ड के दायरे में नहीं आएँगे। Rural innovation fund, tribal innovation fund, ये सब चीजें इसके अंदर आ जाएँगी। और इसीलिए ए बी डी और ई यानी कि ऑप्शन नंबर 3 हमारा जो आंसर है इस सवाल का बन जाएगा। चलिए, तो यहाँ पे हमारे पास सवाल है, arrange the following process of incorporation of a new LLP in proper sequence. तो अगर आप नई एलएलपी बना रहे हैं तो उसके जो स्टेप्स होंगे, उसकी जो प्रोसेस होगी, उसको आपको एक करेक्ट, एक प्रॉपर सीक्वेंस में यहाँ पे अरेंज करके बताना है जी। और यहाँ पे आपको यहाँ पे स्टेप्स कुछ दिए हुए हैं A B C D E F करके। और अगर आप एक बार ऑप्शंस में नजर डालते हो ना तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग क्यों है? क्योंकि आप देखो इसको ना तीन पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। जो भी आपके जो ऑप्शंस दिए हुए हैं ना, पहले पार्ट में ए या बी में से कुछ आएगा, दूसरे में सी या डी में, और यहाँ पे तीसरे में ई या एफ में से कोई आएगा। तो इसी तरीके से आप देखिए तीन तीन पार्ट सब में बने हुए हैं, पहले में बी और ए में से, दूसरे में सी और डी में से, तीसरे में ई और एफ में से। तो इसी तरीके से दिमाग लगाएँगे, पहले ए और बी में से देखते हैं कौन आना चाहिए। Reserve LLP name, procure digital signature certificate. देखो अभी आज की डेट में कुछ भी काम करना हो तो पहले डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट ही आपको चाहिए रहते हैं, तो सबसे पहले तो उसी को प्रोक्योर करेंगे। तो पहले हम यहाँ पे बी को लगा देते हैं, फिर ए को लगा देते हैं। फिर है जी prepare documents for incorporation of LLP और LLP incorporation and DIN application. अब पहले इनकॉर्पोरेशन के डॉक्यूमेंट तैयार होंगे तो फिर ही इनकॉर्पोरेशन होगी ना, तो पहले 3 आएगा, पहले सी आएगा, फिर डी आएगा। तो फिर यहाँ पे क्या सीक्वेंस बन गई, पहला बी ए आया था हमारा, फिर अब सी डी आ गया। अब ई और एफ को यहाँ पे देखते हैं जी, और अगर हम ई और एफ पे नजर डालते हैं तो ई आपको कह रहे हैं drafting and filing LLP agreement, और फिर apply for PAN and TAN. एक बार आपकी एलएलपी इनकॉर्पोरेट होगी, फिर पैन टैन के लिए अप्लाई कर दो और अपना एलएलपी एग्रीमेंट भी ड्राफ्ट करके फाइनलाइज कर दो। तो ये दोनों काम आपके हो जाएँगे। फिलहाल आंसर जो है हमारा, वैसे भी इनको अरेंज किए बिना, अगर ये पैरेलल भी चल रहा है, इनको अरेंज किए बिना भी ऑप्शन नंबर 3 का बन जाएगा। बी ए सी डी जो हमने अभी तक सोचा है वो हमें यहीं पे देखने को मिल रहा है, और इसीलिए करेक्ट आंसर हमारा जो बनेगा वो ऑप्शन नंबर 3 यहाँ पे बन जाएगा।
प्यारे दोस्तों, ये थी जी आज की हमारी चर्चा UGC NET री एग्जाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के ऊपर। उम्मीद करता हूं आपको आज के सेशन से जरूर कुछ नया सीखने को मिला होगा और इस वीडियो को लाइक तो आपने ऑलरेडी कर ही दिया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then good bye, take care, all the best.